सबसे पहले हम बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री के असम दौरे की, जहां उन्होंने राज्य को 14,300 करोड़ रुपए की योजनाओं का यहां पर ऐलान ऐलान किया है। साथ ही कुछ योजनाओं का यहां शिलान्यास किया गया, कुछ का उद्घाटन हुआ। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने पूर्वोत्तर भारत को पहला एम्स और तीन मेडिकल कॉलेजों की सौगात दी। उन्होंने कहा कि पिछले नौ साल में नॉर्थ ईस्ट की कनेक्टिविटी को लेकर काफी चर्चा हुई है।
जो सुविधाएं इसमें दी गई हैं, एक तस्वीरों के माध्यम से उसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र करीब ग्यारह सौ बीस करोड़ रुपए की लागत से अधिक से की लागत से बनने वाले।
आज जो भी यहाँ आता है वो यहाँ की तारीफ किए बिना नहीं रहता। उन्होंने कहा कि यहाँ पर सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम किया गया है, यहाँ पर एजुकेशन और मेडिकल क्षेत्र में काफी कुछ काम किया गया है। इसके अलावा उन्होंने पिछली सरकारों पर तंज कसते हुए कहा कि पिछली सरकारों ने नॉर्थ ईस्ट से दूरी बनाए रखी, जिससे यहाँ का विकास कम हुआ, पर हमने यहाँ सेवा भाव से काम किया और यहाँ का तेजी से विकास हुआ।
पहले वाले क्रेडिट के भूखे थे, इसलिए नॉर्थ ईस्ट उन्हें दूर लगता था। एक परायेपन का भाव उन्होंने पैदा कर दिया था। हम तो सेवा भाव से, आपके सेवक होने की भावना से, समर्पण भाव से आपकी सेवा करते रहते हैं। इसलिए नॉर्थ ईस्ट हमें दूर भी नहीं लगता और अपनेपन का भाव भी कभी भी कम नहीं होता है। आजकल एक नई बीमारी देखने को मिल रही है। मैं देश में कहीं भी जाता हूं, उत्तर में, दक्षिण में, नॉर्थ ईस्ट में, पिछले नौ वर्षों में हुए विकास की चर्चा करता हूं तो कुछ लोगों को बहुत परेशानी हो जाती है। ये नई बीमारी है। वो शिकायत करते हैं कि दशकों तक उन्होंने भी देश पर राज किया है, उन्हें क्रेडिट क्यों नहीं मिलता। क्रेडिट के भूखे लोगों और जनता पर राज करने की भावना ने देश का बहुत अहित किया है।
और इस वक्त हमारे सहयोगी Akhilesh Sharma गुवाहाटी में मौजूद हैं, उन्हीं का हम रुख कर रहे हैं। अखिलेश जी, यहाँ पर प्रधानमंत्री का पूरा भाषण आपने सुना, हमने अपने दर्शकों को सुना है। पूरे भाषण को किस तरह से देखा जाए, जिस तरह से विपक्ष पर हमला उन्होंने किया, कई सरकारी योजनाओं को उन्होंने यहाँ पर जिक्र किया, 2024 की एक झलक कह सकते हैं?
निश्चित तौर पर जया, और हाल ही में जो तीन विधानसभा चुनाव में जीत हासिल हुई है मेघालय, नागालैंड और त्रिपुरा में, उसके बाद पीएम नरेंद्र मोदी की असम की ये यात्रा एक तरह से यहाँ के जनता को धन्यवाद ज्ञापित करना भी है। और दूसरी बात यह कि पिछले लोकसभा चुनाव में जो वादे किए गए थे उनको ज़मीन पर उतारने का उतरते दिखाना भी जनता को, ये भी एक उनका उद्देश्य था, क्योंकि जिस एम्स गुवाहाटी का आज उन्होंने उद्घाटन किया है, निरीक्षण किया है, 2017 में उसी का शिलान्यास भी पीएम नरेंद्र मोदी ने किया था।
जी।
तो छह साल में ये बनकर के तैयार हुआ है। पूरे पूर्वोत्तर के राज्यों के लिए, जनता के लिए एक बड़ा दिन कि उनके लिए एक बड़ी सुविधा यहाँ पर मेडिकल की मिली है। तीन मेडिकल कॉलेज का भी उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी ने किया है। अब से कुछ देर बाद यहाँ पर जो गुवाहाटी हाईकोर्ट है उसके प्लेटिनम जुबली कार्यक्रम में वो हिस्सा लेंगे। और आज से ही असम का जो नववर्ष है वो शुरू हो रहा है। इस अवसर पर बिहू का एक बड़ा आयोजन किया गया है। बिहू जो है वो पारंपरिक नृत्य है असम के लोगों का, और बड़े स्टेडियम में दस हजार से ज़्यादा कलाकार इसमें हिस्सा ले रहे हैं। Guinness book of world record में इसका नाम आ रहा है। उस मौके पर भी पीएम नरेंद्र मोदी रहेंगे। तो कुल मिलाकर के असम की जनता को संदेश, और जैसा आपने कहा बिल्कुल सही है, 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए पूर्वोत्तर के राज्यों में एक तरह से उन्होंने अपने चुनाव अभियान की शुरुआत भी करती है और विपक्षी पार्टियों को उन्होंने आड़े हाथों भी लिया है।
बिल्कुल, और यहाँ पर प्रधानमंत्री का अब आगे का क्या कार्यक्रम है? चार बजे शायद एक रोड शो भी वो करने जा रहे हैं।
देखिए, जब वो निकलेंगे स्टेडियम के लिए बिहू के इस कार्यक्रम को देखने के लिए, तो सड़क के दोनों ओर जनता जो है वो भारी संख्या में उमड़ी है पीएम नरेंद्र मोदी का अभिवादन करने के लिए। तो वो अपनी गाड़ी से जाते हुए उनका अभिवादन स्वीकार करते हुए इस स्टेडियम तक जाएंगे। इसके लिए बड़े पैमाने पर सुरक्षा के इंतजाम भी किए गए हैं और स्टेडियम जाकर के वहाँ पर पहले से काफ़ी तैयारियाँ हैं।
हम्म।
कल भी हमने तस्वीरें देखी थी जब असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा स्टेज पर ही बिहू के जो रंग था उसमें रंगे हुए नजर आए थे, वो खुद भी थिरकते हुए नजर आए थे। तो वैसे ही कुछ दृश्य आज एक बार फिर से हमें देखने को मिलेंगे जब ये दस हजार से ज्यादा कलाकार आज जो असम का नववर्ष शुरू हो रहा है उस अवसर पर बिहू नृत्य को एक वैश्विक पहचान दिलाने के लिए, जो कि Guinness book of world record में दर्ज भी किया गया है, उस, उसके कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे।
हम्म। जी अखिलेश जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। तो यहाँ असम के गुवाहाटी में प्रधानमंत्री ने अब से कुछ देर पहले जो भाषण दिया उसमें तमाम सरकारी योजनाओं का जिक्र किया, साथ ही असम को यहाँ पर मेडिकल जो एम्स है 2017 में खुद प्रधानमंत्री ने उसका शिलान्यास किया था, आज उसका उद्घाटन किया है और तीन मेडिकल कॉलेज भी यहाँ पर शुरुआत हुई है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं किस तरह की तैयारियां लोक कलाकार बिहू नृत्य करते हुए नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री आज उन तमाम कलाकारों से कुछ देर में मुलाकात भी करेंगे।